Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम afgani Salwar की cutting stitching करेंगे। इसमें साइड में मैंने pocket बनाई है और मोहरी में मैंने इस तरह बटन्स लगा के साइड में कट बनाया है। तो सारी डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। इसके ऊपर मैंने ये डिज़ाइनर कुर्ती बनाई है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या एंड स्क्रीन पे भी मैं दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हो। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। शलवार बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम इसको चौड़ाई में डबल फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह डबल फोल्ड करके रखेंगे। ये हमारी खुली वाली साइड है, बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। इसके बाद हम इसमें लंबाई में एक फोल्ड और करेंगे। तो ये कपड़ा हमारा फोर फोल्ड हो गया है। ये हमारी खुली वाली साइड है। अब देखिए खुली वाली साइड को मैं अपनी तरफ करके रख रही हूँ क्योंकि इसमें हमें pocket बनानी है। इसके बाद हम लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो जो भी नॉर्मल सलवार की लेंथ होती है उससे हम डेढ़ से दो इंच इसे कम करके बनाएंगे। तो एक इंच इंची टेप को हम बाहर की तरफ रखेंगे क्योंकि एक इंच का हमारा ऊपर की तरफ बेल्ट रेडी होगा। और यहाँ पे सलवार की नॉर्मल लेंथ है उनचालीस इंच, इसमें मैं डेढ़ इंच कम करके निशान लगा रही हूँ। तो साढ़े सैंतीस इंच पे हम निशान लगाएंगे। अब इसकी लेंथ में हमें कुछ भी कम ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि अगर हम एक इंच सिलाई मार्जिन लेंगे तो एक इंच की हमारी मोहरी भी रेडी होगी, तो उसको हमें माइनस करना पड़ेगा, इसलिए लेंथ इसकी प्रॉपर ही आएगी। तो मैं साढ़े सैंतीस इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब सेम निशान हम आगे की तरफ भी लगाएंगे और इस तरह स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए जितनी भी यहाँ पे तैयार मोहरी चाहिए, यहाँ पे मुझे साढ़े छः इंच तैयार चाहिए, तो इसमें हम आठ से नौ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेंगे आगे की तरफ। तो यहाँ पे मैं पंद्रह इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब देखिए सामने बंद वाली साइड में हम ढाई इंच पे एक निशान लगाएंगे, ये हमारे आसन की चौड़ाई रहेगी। अब लेंथ हमें किस तरीके से लेनी है, जो भी हिप साइज रहेगा उसका फोर्थ पार्ट निकालेंगे, प्लस उसमें हम तीन इंच ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आएगा साढ़े ग्यारह इंच, इसमें हम एक इंच सिलाई मार्जिन प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा साढ़े बारह इंच। अब एक इंच इंची टेप को बाहर की तरफ रख के साढ़े बारह इंच पे निशान लगाएंगे क्योंकि एक इंच का हमारा बेल्ट आएगा। इस तरह से क्रोच को हम राउंड शेप देंगे। अब देखिए इस क्रोच वाले निशान को हम मोहरी वाले निशान से मिला लेंगे और इस मार्किंग के ऊपर हम cutting करेंगे। इसके बाद सलवार के कोई भी दो पार्ट उठाएंगे और आसन के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। कपड़े की सीधी साइड अंदर की तरफ ही रहेगी। देखिए मैंने आसन सिलाई कर लिए हैं। अब हम pocket की cutting करेंगे। तो ये डबल फोल्ड मैंने कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई मैंने रखी है साढ़े छः इंच और लेंथ हम रखेंगे ग्यारह इंच। अब यहाँ कॉर्नर में एक इंच पे निशान लगाएंगे और इस तरह राउंड शेप देके इसकी cutting करेंगे।
अभी pocket हमारी फोल्ड है, इसलिए कट करके हम इसमें दो पार्ट बना लेंगे। अब देखिए, पहले हम फ्रंट पार्ट रेडी करेंगे तो pocket हम राइट साइड में लगाएंगे। सीधी साइड कपड़े की मैंने ऊपर की तरफ करके रखी है और इस तरह दो इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद छः इंच पे एक निशान लगाएंगे। यहाँ तक हमारी pocket ओपन रहेगी। हाफ इंच अंदर की तरफ हम निशान लगाएंगे। अब pocket का हम एक पार्ट लेंगे और इस तरह से रखेंगे। देखिए, निशान के ऊपर एक इंच कपड़ा हमारा ऊपर की तरफ रहना चाहिए pocket वाला। सीधी साइड दोनों कपड़े के अंदर की तरफ रहेगी और सेम निशान हम pocket वाले कपड़े पे भी लगाएंगे। अब जैसे हमने निशान लगाया है इसी शेप में हम इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई लगाने के बाद pocket के दोनों कोने पे हम एक एक कट लगाएंगे और pocket को हम उल्टी साइड में घुमा देंगे। ये देखिए, आयरन मैंने कर ली है। अब एक पैर का मार्जिन छोड़ के हम फिनिशिंग की सिलाई और लगाएंगे। इसके बाद pocket का हम दूसरा पार्ट लेंगे और इसको इस तरह से रखेंगे इसके ऊपर। देखिए, सिलाई हमें किस तरीके से करनी है वो मैं आपको सिलाई करके दिखा देती हूँ। इस तरह pocket की शेप में ही हमें ये सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद pocket को हम सीधी साइड में घुमाएंगे। देखिए इस तरीके से। अब इस pocket को हम सलवार के साथ सिलाई करके फिक्स करेंगे ताकि pocket हमारी इधर उधर ना हिले। अब फ्रंट पार्ट में हम बेल्ट रेडी करेंगे तो उसके लिए मैंने ये पट्टी कट की है, जिसकी लेंथ मैंने रखी है चार इंच और इसकी चौड़ाई हमें किस तरीके से लेनी है, जो भी कमर का साइज़ रहेगा उसका हम हाफ करेंगे। कमर का साइज़ यहाँ पे है अट्ठाईस इंच, तो इसका हाफ करने पे आएगा चौदह इंच। इसमें दो इंच मैंने लूजिंग ली है और दो इंच मैंने सिलाई मार्जिन लिया है, तो अठारह इंच पे मैंने इसकी cutting की है। अब इसको बीच से हम कट कर लेंगे। अब इसके सेंटर में हम एक इंच का गैप छोड़ के निशान लगाएंगे और दोनों साइड में हमें सिलाई लगानी है। बीच में हम इसको ओपन रखेंगे नाड़ा इंसर्ट करने के लिए। अब इस एक्स्ट्रा कपड़े को भी हम इस तरह दोनों तरफ फोल्ड करके और ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए, यहाँ से हम नाड़ा इंसर्ट करेंगे। नाड़ा मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, इसकी लेंथ आप देख सकते हो। इस तरीके से हमें इसको बना के रेडी करना है। अब सीधी वाली साइड से हम इसको अंदर की तरफ पास करेंगे और दोनों तरफ सेंटर में हम इसको सेट करके सिलाई लगा के फिक्स करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें इसे रेडी करना है। अब हम सलवार में प्लेट्स बनाएंगे। तो इस पट्टी की सीधी साइड हमने ऊपर की तरफ रखी है और सलवार की सीधी साइड भी हमें ऊपर की तरफ ही रखनी है। इस तरह से रखेंगे और दो से ढाई इंच तक हम इसे प्लेन सिलाई करेंगे। उसके बाद में हम प्लेट्स बनाएंगे। अब देखिए, बेल्ट का सेंटर और सलवार का आसन हमें आमने सामने रखना है और यहाँ पे हम पिन अप कर लेंगे। उसके बाद में बचे हुए कपड़े में हम प्लेट्स बनाएंगे। ये देखिए, इस कपड़े में हम तीन से चार प्लेट्स बनाएंगे। प्लेट्स की जो शेप है वो आप कोई भी साइड में रख सकते हो। अब देखिए, जितना गैप छोड़ के हमने ये प्लेट्स बनाई है, सेम गैप हम आगे की तरफ छोड़ के ये प्लेट्स बनाएंगे। अब देखिए, जिस शेप में हमने पहले प्लेट्स बनाई थी उसके विपरीत शेप में हम यहाँ पे प्लेट्स बनाएंगे। इस तरफ भी हम लास्ट में डेढ़ से दो इंच प्लेन कपड़ा छोड़ के सिलाई करेंगे। अब इस बेल्ट को हम सीधी साइड में घुमाएंगे और हाफ इंच का एक फोल्ड करके ऊपर से पूरे पे सिलाई लगाएंगे। सिलाई हम बिल्कुल किनारे पे लगाएंगे ताकि सलवार में सफाई बैठे। तो फ्रंट पार्ट हमारा रेडी हो गया है। इसके बाद में हम बैक पार्ट रेडी करेंगे। बैक पार्ट के बेल्ट के लिए मैंने ये पट्टी कट की है। लेंथ मैंने इसकी सेम चार इंच रखी है और चौड़ाई जो फ्रंट पार्ट की हमने चौड़ाई रखी थी उससे हम दस इंच इसको एक्स्ट्रा लेंगे। तो मैंने इसको अट्ठाईस इंच पे कट किया है। अब इसके सेंटर में मैंने एक निशान लगाया है। देखिए, कपड़े की सीधी साइड हम ऊपर की तरफ रखेंगे और जो बैक वाला पार्ट है उसकी सीधी साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे। मतलब दोनों की सीधी साइड आमने सामने होनी चाहिए। अब दोनों के सेंटर आमने सामने रखेंगे और पिन अप कर लेंगे। अब जितना भी कपड़ा साइड में बचा है इसमें हम प्लेट्स बनाएंगे। ये देखिए, बैक पार्ट भी मैंने रेडी कर लिया है। अब फ्रंट और बैक दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रहेगी और इसको हम साइड से बंद करेंगे। साइड में हम दो इंच कपड़ा छोड़ के सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे क्योंकि मोहरी के साइड में हम कट रखेंगे।
अब देखिए यहाँ पे हमें किस तरीके से बंद करना है। ये मैंने इलास्टिक लिया है बैक साइड में लगाने के लिए। इलास्टिक हमें किस तरीके से लेना है, जो भी कमर का साइज़ रहेगा उसका हमें आधा लेना है। यहाँ पे कमर का साइज़ है अट्ठाईस इंच, तो मैंने चौदह इंच का इलास्टिक लिया है। अब ये जो बैक वाला पार्ट है इसको हम फोल्ड करके फ्रंट के ऊपर इस तरीके से रखेंगे। हाफ इंच का ऊपर से फोल्ड और करेंगे और इसके ऊपर हम अपना इलास्टिक रखेंगे। अब हमें इसके ऊपर डबल सिलाई करनी है। सेम तरीके से हम दूसरी साइड भी बंद करेंगे। देखिए इलास्टिक को जब हम अंदर की तरफ घुमाएंगे तो सिलाई हमारी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आएगी, आप देख सकते हो। देखिए दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद इस तरह जो हाफ इंच कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। ये ध्यान रहे कि हमें इलास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है, सिर्फ कपड़े पे हम सिलाई लगाएंगे। पूरे पे सिलाई लगाने के बाद इलास्टिक को हम बराबर सेट करेंगे। उसके बाद में बीच में हम एक सिलाई और लगाएंगे ताकि इलास्टिक हमारा फिक्स रहे। तो दोनों तरफ से कपड़े को खींचते हुए हम ये सिलाई लगाएंगे। देखिए बेल्ट हमारी बनके रेडी है। अब जो दो इंच साइड में छोड़ के हमने सिलाई लगाई थी, यहाँ पे मैंने निशान लगाया है। इस कपड़े को हम इस तरह हाफ हाफ इंच दोनों साइड में फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। अब दोनों क्रोच को हम आमने सामने रखेंगे और सिलाई लगा के बीच से बंद करेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद मोहरी में हम गैदर्स बनाएंगे। इस तरह पहले हम इसके ऊपर मोटी सिलाई करेंगे। तो किसी भी एक साइड से इस तरह धागे को खींचते हुए इसके अंदर हम गैदर्स बनाएंगे। जितनी हमें तैयार मोहरी चाहिए हम उसी के हिसाब से इसे बना के रेडी करेंगे। देखिए मैंने इसके ऊपर आयरन कर ली है। मैंने इसको साढ़े छः इंच के हिसाब से बना के तैयार किया है।
देखिए मैंने ये कैनवास लिया है, इसको मैंने कपड़े के ऊपर पेस्ट किया है। अब इसकी लेंथ मैंने रखी है तीन इंच और चौड़ाई हमें किस तरीके से लेनी है, जितने भी तैयार मोहरी चाहिए। मुझे यहाँ पे साढ़े छः इंच तैयार चाहिए तो इसका डबल करने पे आएगा तेरह इंच। इसमें मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब इसको बीच से हम कट कर लेंगे। अब देखिए इसे जॉइंट हमें किस तरीके से करना है। कैनवास और सलवार की सीधी साइड दोनों आमने सामने रहेंगी। एक इंच कैनवास को हम इस तरह बाहर की तरफ रख के उसके बाद में सिलना स्टार्ट करेंगे। अब इसी तरीके से हम पूरे पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए दूसरी साइड में कपड़ा हमारे पास एक्स्ट्रा बचा है ओवरलैप करने के लिए। अब इस कैनवास को हम इस तरह घुमाएंगे और जो एक इंच हमने स्टार्टिंग में एक्स्ट्रा छोड़ा था उसको हम फोल्ड कर लेंगे। ऊपर की तरफ भी हाफ इंच का एक फोल्ड करेंगे। उसके बाद में एक इंच का एक फोल्ड और करके इस तरह पूरे पे सिलाई करेंगे। सिलाई हम बिल्कुल किनारे पे लगाएंगे। अब यहाँ पे हमें कैनवास को हाफ इंच ही फोल्ड करना है। सेम तरीके से हमें दूसरी मोहरी भी तैयार करनी है। अब देखिए यहाँ पे मैंने आयरन कर ली है। अब एक साइड में जो पट्टी हमने एक्स्ट्रा ली थी मोहरी के लिए वो इस तरह से ओवरलैप होके आएगी। यहाँ पे हम बटन्स लगाएंगे। ये देखिए बटन्स मैंने लगा लिए हैं। अब सलवार हमारी बनके रेडी है। तो आप देख सकते हो इसका फाइनल लुक। ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अगर ये वीडियो अपलोड होने के दो दिन बाद आप देख रहे हो तो इस कुर्ती की वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और यहाँ एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching this video.